जय काल भैरव जय घोरा, मैं tantrik दैत्य आप सबका स्वागत करता हूँ। जैसे कि थंबनेल में आपने देखा, सरकटा Pret, सरकटा भूत। भारत के अंदर अलग अलग प्रांतों में अलग अलग राज्यों में अलग अलग शहरों में अलग अलग गांवों में बहुत सारे लोगों ने बचपन में बड़े होते होते ये घटनाएं और किस्से तो बहुत सुने होंगे कि हमने सरकटा देखा है, यानी कि एक ऐसा प्रेत जिसका सर नहीं होता। कहीं लोगों को दिखाई देता है, कहीं लोगों का वो पीछा करता है, कहीं गांव देहात के लोग ऐसा भी बताते हैं कि उनके पास एक सरकट आया, उसका सर नहीं था, उसने आकर बीड़ी मांगी और गांव के चाचा ने कहा कि हम पे बीड़ी नहीं है, या कभी कभार उन्होंने बीड़ी दे दी जलाकर, तो सर तो उसका होता नहीं है, गर्दन से लगा के बीड़ी पी ली। कई बारी प्यासा पानी मांगने आ गया, सरकटा पानी मांगने आ गया। अच्छा, सरकटे का सर नहीं होता तो बोलता कैसे है? हम्म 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 बीड़ी बीड़ी, इस प्रकार से बोलता है। ये हम इसलिए तुम्हें बता रहे हैं क्योंकि हमने तो चीज़ें देखते हैं, हम तो इन्हें जीते हैं, हमारा तो काम ही है प्रेतों के साथ जीना, हमारा जीवन ये है। जब तक हमें कहता प्रेत ना देख लें, जब तक तो हमारी रोटी अंदर नहीं जाती पेट के। भूत प्रेत को देख के ही मन लगता है, जीवन ही कुछ ऐसा है। तो सरकटा, सरकटे से क्या किसी प्रकार का कोई काम लिया जा सकता है? सरकटा होता क्या है, क्यों होता है, इसकी कुछ जानकारियां। सरकटा एक ऐसा प्रेत होता है, पहले के समय में जब पहले लड़ाइयां जब होती थी तो तलवारों से, खंजरों से लड़ाई होती थी, कटारों से। पुराने लोग जानते हैं, आज के जो नए बच्चे हैं वो नहीं समझेंगे कटार क्या होती है, डैगर क्या होता है। पहले के समय में तलवारों से लड़ाइयाँ होती थी और जब लड़ाई होती थी या दुश्मनी होती थी तो दुश्मन एक दूसरे के सर काट दिया करते थे। उस समय पर आत्मा मृत्यु लोक के कैसे काल में फंस जाती थी, जिससे वह प्रेत योनि में प्रवेश कर जाती थी। और जब वह आत्मा प्रेत योनि में प्रवेश कर जाती थी तो उसके बाद वह आत्मा उसी समय पर जागृत होती थी जिस समय पर उसकी मृत्यु हुई है। जागृत होने के पश्चात परमात्मा एक शक्ति, एक विधान उसके ऊपर लागू होता था और लागू होता है, था, है और रहेगा, तीनों कालों के बाद, भूत, भविष्य, वर्तमान। इस विषय पर तो तुम्हें आज तक किसी ने जानकारी नहीं दी होगी, परंतु हम दे रहे हैं।
तो रात्रि के समय ये घटना होती है। रात्रि के समय क्या होता था, वह प्रेत घूमता था, वह आत्मा अपना सर खोजती थी, यानी कि उस पर ऐसी कोई शक्ति नहीं है कि वो अपना सर देख ले कहाँ पड़ा है। तो वह आत्मा यानी कि एक शरीर की शक्ल में सामने आ जाता था वह प्रेत, यानी कि एक ऐसे काल चक्र की बात कर रहे हैं, यानी कि रात्रि में वह सामने आ जाता था और सामने आ जाता है और रहेगा। तो वह क्या करता, घूमना फिरना, उसे प्यास लगती है, भूख लगती है, क्योंकि वो प्रेत योनि में फंस गया, परंतु उसकी आत्मा का धड़ नहीं है। सोच तो रहा है परंतु उसे सर चाहिए। जब तक उसका सर उसे नहीं मिलता, उसकी मुक्ति नहीं होती, वह प्रेत योनि में ही भटकता रहेगा, अनंत काल तक ऐसा चलता रहेगा। उसका मामला ये समझो कि वो एक ऐसी प्रेत योनि में फंस गया कि वो निकल नहीं सकता, तो भटकता है रात्रियों में, जंगलों में, बहुत सारे ऐसे स्थानों पर। उसमें ताकत बहुत होती है, बला की ताकत होती है। एक सरकटे के अंदर इतनी शक्ति होती है कि समझो सौ सौ व्यक्तियों का बल एक सरकटे के अंदर होता है। अगर रात्रि के समय पूर्णिमा या काली अमावस्या, पूर्णिमा या काली अमावस्या, जब ये दोनों एकाग्र स्थिति में होते हैं, उस समय सरकटे के अंदर बहुत बल होता है। ये अच्छे भले इंसान को मार सकता है। बहुत सारी ऐसी घटनाएं सामने आई हैं और ये कोई आज की बात नहीं है, ये 200-300 साल की बात बता रहे हैं पूरे की। अब बहुत सारे लोग पूछें, गुरु जी आप जिंदा बैठे थे, आप, आप कब से जिंदा हैं? हम बहुत वर्षों से जिंदा हैं, हमारी मत पूछो। तो बहुत सारे लोगों को सरकटे मार दिया करते थे। किसी प्रेत सरकटे ने किसी की जान ले ली सोते हुए की, किसी के पास आया, किसी को कुल्हाड़ी से काट दिया। ये सरकटा पहले के समय में ऐसी घटनाएं होना आम थी, पर जैसे ही कोई विद्वान तांत्रिक किसी क्षेत्र से प्रवेश करता है और देखता है इस प्रकार का जोर है किसी सरकटे प्रेत का, तो वह उसके शरीर को मुक्त कर देता है। क्योंकि तांत्रिक अपनी विद्या से पता लगा लेता है शक्तियों से कि इसका सर कहाँ है, या वो मिट्टी कहाँ है जहाँ पे इसका सर गिरा था, जहाँ ये सर खत्म हो गया, अवशेष भी ना बचे हो तो उस मिट्टी से ही तांत्रिक क्रिया करके उसे मुक्ति दिला दी जाती थी। जिस जिस क्षेत्र से मुक्ति दिलाई, समझो उस क्षेत्र से सरकटे का जो तांडव था वो खत्म हो गया। परंतु आज भी बहुत सारे गांव हैं बिहार छत्तीसगढ़ के क्षेत्रों में जहां सरकटे टकर जाते हैं। यदि कोई सरकटा तुम्हारे सामने आ जाए तो किस प्रकार व्यवहार करना चाहिए?
सरकटा यदि तुम्हारे सामने आ जाए और वो तुमसे कोई चीज़ मांगे तो उसे दे दो। वो तुमसे बीड़ी मांगे तो उसे बीड़ी दे दो। अभी बहुत सारे लोग वीडियो देखकर सोच रहे हैं गुरुजी कैसी बातें कर रहे हैं, ये बताओ, न सर न पैर, और बात जिसकी कर रहे हैं उसका सर ही नहीं है, सरकटा। बड़ी अजीब बात कर रहे हैं गुरुजी, हमारे गले से नहीं उतर रही है बात। तो हम उन लोगों को भी कहते हैं तुरंत वीडियो रोको और तुरंत ठंडा पानी पियो, बात तुरंत गले के अंदर से उतर जाएगी। ये काल भैरव की कृपा है। ओम दैत्य सरकार। अब आगे बढ़ते हैं। तो सरकटा अगर तुम्हारे पास आ जाए, ज़्यादातर ये चांदनी रात में, ये काली गुप रात में ही टकरता है, यानी कि जब दोनों रात्रि एकाग्र होती हैं तो पूरी पूर्णिमा है या पूरा ही काला है, समझे। चांद का छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए रूप, या तो बिल्कुल काली रात है उस रात टकरेगा, या बिल्कुल चांदनी पूर्णिमा है बढ़िया वाली खिली हुई उस रात को तुम्हें टकरेगा। ये सरकटा इन्हीं रातों में टकरता है। इसे sar kta Pret कहते हैं। ये वो इंसान, वो मानव होते हैं जिनका वध यानी कि किसी तलवार से किसी की गर्दन काट दी गई हो, उसका सर धड़ से अलग कर दिया हो, उस स्थिति में उसकी आत्मा प्रेत योनि में फंस गई हो, मृत्यु लोक के कालचक्र में। तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़े ज्ञान की बात है। इसे समझने में डेढ़ साल लग जाएगा आदमी को, एक आम इंसान को समझने में डेढ़ साल लग जाएगा, इतना बड़ा विज्ञान है। परंतु समय नहीं है, सौ साल की जिंदगी भी नहीं बची, पचास साठ साल इंसान जीता है। तो हम थोड़ा थोड़ा समझाते हैं, ज़्यादा मत, बस समझते जाओ, गहराई में मत जाना, खो जाओगे, इसलिए बस पकड़ो बात को, समझो। तो सरकटा अगर तुम्हारे पास आ जाए, अगर वो तुमसे बीड़ी मांगे तो बीड़ी दे दो, और तुमसे अगर वो कहे कि मुझे प्यास लगी है पानी पिलाओ, तो उसे पानी पिला दो। उससे तुम किसी प्रकार की बहस नहीं कर सकते, तुम भाग नहीं सकते। अगर तुम भागे तो तुम्हें मार देगा। अगर तुम पे बीड़ी नहीं है या पानी नहीं है तो कह दो मेरे पास बीड़ी नहीं है, खड़े रहो वहां। उसे यह महसूस ना होने दो कि तुम्हें डर लग रहा है, क्योंकि अगर तुम डरोगे या भागोगे, बेचैन हो जाओगे, तब वो तुम्हें मार सकता है। क्योंकि सरकटा डर को महसूस करता है। एक अजीब सी शक्ति होती है उसमें कि वो डर को सूंघ लेता है। जो व्यक्ति उससे नहीं डरता उसका सरकटा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कैसे कैसे सिद्धांत हैं, यानी कि एक sar kta Pret जिसमें सौ मानव का बल होता है, वो व्यक्ति अगर उससे कोई व्यक्ति नहीं डरता, भय नहीं खाता, तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो व्यक्ति उससे डरता है या भागता है, उसकी बात का इनकार करता है, अगर मान लो तुम्हारे पास बीड़ी है तो तुम उसे दे दो, नहीं है तो मत दो, क्योंकि वो जानता है तुम पे नहीं है, वो ये पता लगा लेता है, है तो ही तुम्हारे पास आया, नहीं है तो मना कर दो, क्योंकि बीड़ी की खुशबू तुम्हारे शरीर में है, इसलिए वो तुम तक आके बीड़ी मांगता है। बीड़ी कौन से सरकटे प्रेत मांगते हैं? जो बीड़ियाँ पीते थे, चिलम चिलम, गांजा, हुक्का पीने वाले प्रेत, यानी कि हुक्का पीने वाले मानव जो प्रेत योनि में फंस गए, तो वो तो वही मांगेंगे। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसी घटनाएं होती हैं कि भाई वो शराब का पैग बना रहे हैं कि जंगल में बैठ के पैग गायब हो गया, वो फिर शराब डालता, फिर शराब गायब, तो वो कहता मैंने तो पी नहीं, कौन पी रहा, तो पता चला कोई प्रेत पी गया। तो ये तो बहुत आम सी बात है। और ज़्यादा नहीं कहता मैं, यूट्यूब पे भी जितने लोग अगर हमारी वीडियो देखते हैं, इनमें से भी जो लोग ड्राइवरी करते हैं, गाड़ियाँ चलाते हैं, जो जंगल बंगल में रुक जाते हैं, जो ट्रक ड्राइवर हैं, खासकर उनके साथ ज़्यादा ऐसे हादसे होते हैं। ट्रक ड्राइवरों के साथ तो बहुत हादसे होते हैं। ये तो चीज़ों को देखते भी हैं, महसूस भी करते हैं। कहते हैं अगर किसी को तुम्हें अनुभव सुनना हो तो किसी ट्रक ड्राइवर से समय ले लो, क्योंकि 24 घंटे का इनका सफ़र होता है और हर अलग-अलग क्षेत्रों में रुकते हैं, जंगल में, बियाबान में, और बहुत बहादुर होते हैं, बहुत मेहनती भी होते हैं। इनके पास जानने के लिए बहुत कुछ होता है, तुम जान सकते हो। हम तुम्हारे लिए एक ऐसी जानकारी अगली वीडियो में देंगे जो सुनकर तुम दंग हो जाओगे। घटनाएं होती हैं वो हैं, क्योंकि हम उसका, हम तुम्हें बता सकते हैं चीज़ क्यों है, इसका हम तुम्हें कारण बता सकते हैं। बहुत सारे लोग अगर कहते हैं कि भूत प्रेत नहीं है, सरकटा नहीं है, तो फिर तो भगवान भी नहीं है, फिर तो आत्मा भी नहीं है, और आत्मा नहीं है तो फिर शरीर भी नहीं है, फिर तो कुछ भी नहीं है। तो उन मूर्खों से बच के रहो जो आधा विज्ञान जानते हैं आधा नहीं जानते हैं, समझे? जो व्यक्ति बुद्धिमान होता है वो जानता है कि आत्मा है, परमात्मा है और ये सब चीज़ें हैं। जो लोग देखते हैं वो डर जाते हैं, अटैक पड़ जाता है, किसी को बुखार चढ़ जाता है, कुछ लोग बच जाते हैं। अब बस इतना कहेंगे, काल भैरव कृपा से अगर वीडियो किसी को, वीडियो से किसी को आपत्ति हो तो वो हमें बता सकता है लिखकर, वरना एक, एक बात कहना चाहेंगे, हम ऐसी दुर्लभ जानकारी लाते हैं जो तुम्हें कोई दे नहीं सकता, और कई बार ऐसी जानकारी लाते हैं जो तुम्हारे साथ ही घटित हुई हो। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जो भी बटन है लाल सा सब्सक्राइब का, उसे जरूर दबाएं, घंटी भी दबाएं। बस यही सबसे हमारी फिर वो अनुरोध है। अभी हम आगे लेंगे आदेश महाकाल।